Hello everyone, welcome to Trustified, India's first and only 100% blind testing certification program. और आज के वीडियो में मैं आपको डिटेल्ड एनालिसिस बताऊंगा muscleblaze biozyme iso zero whey protein का। इसका जो है हमने बायोजाइम का जो और भी वेरिएंट आता है, बायोजाइम परफॉर्मेंस वे और बायोजाइम वे प्रोटीन, उसको भी लैब में दिया था। उसका डिटेल एनालिसिस आपको पहले उसका कवर करना चाहता था, बट उसकी रिपोर्ट अभी तक आई नहीं है। इसकी रिपोर्ट पहले आ गई, इसलिए ये पहले कवर कर दे रहा हूँ। और जैसी ऐसी बाकी प्रोडक्ट्स की रिपोर्ट आती है कि वो भी कवर करता रहूँगा। 45 प्रोडक्ट्स ऑलरेडी जो है एनालिसिस में दिया हुआ है। जैसे जैसे रिपोर्ट आएगी गाइस, आप लोगों के सामने वैसे वैसे वीडियो लाता रहूँगा। तो गाइस, जैसे कि मैं अपने सारे वीडियो में बताता हूँ, हमने इसके दो डब्बे ऑर्डर किए थे एज यूजुअल। दोनों डब्बे muscleblaze के वेबसाइट से ऑर्डर किए थे। आइडेंटिटी हम अपनी चेंज कर देते हैं, कोई भी डिस्काउंट कोड का इस्तेमाल नहीं करते हैं, जिससे कंपनी को ये पता नहीं चलता कि किसने प्रोडक्ट ऑर्डर किया है। पेमेंट हम अपने कार्ड से करते हैं, जो कि आप लोग को साफ साफ दिख रहा होगा, क्योंकि हम लोग एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेते हैं जो कि अनकट वीडियो होता है प्रूफ के तौर पे। फिर जैसे ही हमें ये वीडियो मिलता है, हम उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो भी शूट करते हैं, जिसमें आप लोगों को दिखाते हैं कि हमें ये दो सील्ड बॉक्सेस मिले हैं, दोनों के दोनों जो है कम्प्लीटली सील्ड हैं, बैच नंबर जो है पूरा मेंशन है, और यही बैच नंबर आपको हमारे रिपोर्ट में भी दिख के आएगा। तो जो प्रोडक्ट हमें मिलता है वही प्रोडक्ट हम लैब में देते हैं एनालिसिस के लिए, और हमारे लैब में आपको पैकिंग डिटेल्स में दिखेगा ट्रेड पैक। ट्रेड पैक मतलब original brand sealed pack box ही टेस्टिंग में जाता है। ठीक है, तो चलिए गाइस, अब हम जो है क्विकली कवर करते हैं कि इसका जो है वे प्रोटीन का सोर्स क्या है। तो ये 100% वे प्रोटीन आइसोलेट है, कोई ब्लेंड नहीं है। This is a pure whey protein isolate. और फिल्ट्रेशन मेथड इसका जो है कंपनी डिस्क्लोज नहीं करती। मैंने लेबल पे भी देखने की कोशिश की, वेबसाइट में भी गया, पर फिल्ट्रेशन मेथड मुझे इसका नहीं मिला। अब हम रिपोर्ट समरी की बात करेंगे तो हमारा जो पहले लेवल का टेस्टिंग होता है, जिसमें हम मैक्रो की टेस्टिंग कराते हैं, उसके एनालिसिस की हम बात करते हैं। कंपनी क्लेम की अगर हम बात करें तो कंपनी यहाँ पे क्लेम करती है कि वो आपको 83% प्रोटीन देती है, मतलब पर स्कूप आपको 27 ग्राम्स प्रोटीन मिलता है। मेरी lab test report आप देख रहे होंगे, मेरी lab test report में आपको दिख रहा होगा प्रोटीन परसेंटेज आया है 80.48%। अभी मेरी lab test report में जो प्रोटीन आता है वो एज इस बेसिस पे आता है। देखिए, आपको जो टेबल दिख रहा होगा उसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, मॉइस्चर और ऐश ये सब दिख रहे होंगे। इन सब का अगर आप टोटल करते हैं तो 100% आता है। तो प्रोटीन अलग से लिखा गया है, मॉइस्चर अलग से लिखा गया है। जब भी प्रोटीन अलग लिखा जाए, मॉइस्चर अलग लिखा जाए और प्रोटीन, फैट, कार्ब्स, मॉइस्चर और ऐश का टोटल 100% है, इसका मतलब प्रोटीन हमेशा एज इस बेसिस पे दिया गया है। तो ड्राई बेसिस पे हम प्रोटीन को कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि सप्लीमेंट कंपनीज जो है न्यूट्रिशनल फैक्ट्स में जो है अपना protein maximum companies dry basis पे ही मेंशन करती है। तो ड्राई बेसिस पे कैलकुलेट करने के लिए एक बहुत ही सिंपल सा तरीका हम अपनाएंगे। जो प्रोटीन परसेंटेज हमारे lab test report में एज इस बेसिस पे आया है 80.48%, उसमें हम 5.10% मॉइस्चर ऐड कर देंगे और इस हिसाब से हमारे lab test report के अनुसार आपको इसमें प्रोटीन परसेंटेज मिलेगा 85.58%, जो पर स्कूप के बेसिस पे हुआ 27.8 ग्राम्स। मतलब कंपनी 27 ग्राम्स प्रोटीन क्लेम करती है, हमारे lab test report में वो 0.8 ग्राम ज़्यादा आया है। तो हम ये मानेंगे कि जो कंपनी अपने लेबल पे प्रोटीन कंटेंट क्लेम करती है उतना ही हमारे आ, आ, जो है आ, रिपोर्ट में पाया गया है। अब हम क्विकली बात कर लेते हैं कार्बोहाइड्रेट के बारे में भी। तो कार्बोहाइड्रेट कंपनी क्लेम करती है कि इनके पर सर्विंग में आपको जीरो ग्राम्स मिलता है। मेरे एनालिसिस के अकॉर्डिंग इसके पर सर्विंग में थ्री ग्राम कार्बोहाइड्रेट पाया गया है। देखिए guys, zero carb flavoured whey बनाना एक्चुअली पॉसिबल है भी नहीं, क्योंकि फ्लेवर जो होता है ना, अगर आप जीरो कार्ब वे ले रहे हैं, जीरो कार्ब रॉ वे ले रहे हैं और उसमें फ्लेवर ऐड करते हैं तो फ्लेवर में थोड़े बहुत कार्ब्स तो होते ही हैं, तो जाहिर सी बात है थोड़े बहुत कार्ब्स आएंगे ही आएंगे। इसीलिए इन्होंने इसमें यूज किया होगा जो है जीरो कार्ब आइसोलेट वे, पर फ्लेवर में कन्वर्जन के दौरान उसमें थोड़े बहुत कार्ब्स आएंगे ही आएंगे। इसीलिए हमारे रिपोर्ट के अनुसार इसमें जीरो ग्राम कार्ब नहीं, थ्री ग्राम कार्बोहाइड्रेट पर सर्विंग पाया गया है। फैट की बात करें तो फैट यहाँ पे कंपनी क्लेम करती है 0.81% यानी कि 0.26 ग्राम्स पर सर्विंग। हमारे lab test report के अनुसार वो आया है 0.4 ग्राम्स पर सर्विंग। तो फैट्स भी यहाँ पे एक्यूरेट पाया गया है। तो गाइस, क्योंकि इस प्रोडक्ट ने हमारी पहले लेवल टेस्टिंग को पार कर लिया, जो कि मैक्रो की टेस्टिंग होती है उसे पार कर लिया, इसलिए अब हम बढ़ेंगे अमीनो एसिड प्रोफाइल के डिटेल एनालिसिस के बारे में। अमीनो एसिड प्रोफाइल कराना बहुत ज़रूरी होता है उन प्रोटीन पाउडर्स के लिए जो लोग मैक्रो का लेवल पास कर लेते हैं, क्योंकि आजकल कंपनीज क्या कर रही हैं कि अमीनो स्पाइकिंग कर रही हैं, अपने प्रोटीन का कंटेंट अमीनो स्पाइकिंग करके इन्फ्लेट कर रही हैं। तो ये बहुत ही ज़रूरी है देखना कि कहीं ये प्रोडक्ट अमीनो स्पाइक तो नहीं है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी एनालिसिस में आपको डिटेल अमीनो एसिड प्रोफाइल दिख रही होगी। कोई भी अमीनो एसिड ज़्यादा या कम नहीं पाया गया है। जितनी भी अमीनो एसिड का जो आपको वैल्यू दिख रहा है वो सब एकदम बैलेंस्ड है और नेचुरली अकरिंग wheyprotein की जो अमीनो एसिड प्रोफाइल होनी चाहिए उससे बिल्कुल मैच करते हैं और जस्टिफाई करते हैं, इसलिए इसमें अमीनो स्पाइकिंग नहीं पाई गई है। हैवी मेटल्स के बारे में भी हम क्विकली बात कर लेते हैं। तो आप लोगों को मेरे स्क्रीन पे हैवी मेटल की डिटेल दिख रही होगी। जितने भी हैवी मेटल इसमें पाए गए हैं वो F S S A I permissible limit के अंदर है। तो हैवी मेटल का भी ये जो पैरामीटर है लेवल थ्री टेस्टिंग उसे जो है पास करता है। तो हाँ, क्योंकि इस प्रोडक्ट ने हमारी लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री टेस्टिंग तीनों को पास कर लिया है, इसलिए ये जो प्रोडक्ट है ये हम अपने पास कैटेगरी में डालेंगे और आप हमारे वेबसाइट में पास फेल टैब में जब जाएंगे तो आपको ये प्रोडक्ट पास में दिखेगा। और हमारे वेबसाइट में सर्टिफाइड ब्रांड्स का भी एक टैब है जिसमें हम सिर्फ वही ब्रांड डालते हैं जो सर्टिफाई होते हैं। तो क्योंकि ये ब्रांड पास हुआ है इसलिए ये ब्रांड आपको सर्टिफाइड ब्रांड से भी दिखेगा और पास फेल के पास सेक्शन में भी आपको दिखेगा। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, आ, ये प्रोडक्ट क्योंकि हमारे पैरामीटर को पास कर लिया है इसलिए सर्टिफाई हो गया है, तो इसका मतलब ये नहीं कि साल भर अब हम इसको टेस्ट नहीं कराएंगे। जी नहीं, ये प्रोडक्ट पास कर लिया है, सर्टिफाई हो गया है, पर कोई भी प्रोडक्ट Trustified के अंदर सर्टिफाई होता है उस प्रोडक्ट की वापस से ब्लाइंड टेस्टिंग हर चार महीने बाद होती है, ये जानने के लिए कि जो मैन्युफैक्चरर हैं वो ईमानदारी से अपना काम पूरे साल कर रहे हैं। अगर चौथे महीने बाद ये पाया गया कि भाई ये जो प्रोडक्ट है वो खरा नहीं उतरा है, अमीनो स्पाइकिंग है या फिर प्रोटीन एक्यूरेट नहीं पाया गया है या फिर हैवी मेटल्स में फेल हो रहा है, तो इस प्रोडक्ट का जो है सर्टिफिकेशन चार महीने बाद तुरंत हट जाएगा। और अगर ये प्रोडक्ट वापस से हमारी ब्लाइंड टेस्टिंग प्रोसेस जो हम स्टार्टिंग में प्रोसेस करते हैं वो प्रोसेस हम रिपीट करेंगे आफ्टर एवरी फोर मंथ्स, और अगर ये ब्रांड उसमें फिर से पास कर गया तो हम एक अपडेटेड वीडियो बनाते हैं और अपने वेबसाइट में अपडेटेड रिजल्ट भी पोस्ट करते हैं। और गाइज अगर आपको इस प्रोडक्ट की रिपोर्ट समरी देखनी है तो उसके लिए भी आप हमारे वेबसाइट Trustified डॉट इन पे विजिट करके इनके रिपोर्ट समरी पे क्लिक करके देख सकते हैं। एट द एंड गाइज आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। देखिए जो हमारी टेस्टिंग्स होती हैं ये तीनों लेवल की, ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होती है और अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं कि हमारी जो फ्यूचर अपकमिंग टेस्टिंग है, जो हमारे अपकमिंग प्रोडक्ट की टेस्टिंग है, उसमें आप लोग कुछ कंट्रीब्यूट कर पाएँ, तो बस मैं आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको अगर ये प्रोडक्ट खरीदना है तो आप हमारी वेबसाइट पे जो बाई नाउ का लिंक है वहां से क्लिक करके खरीदें। देखिए हमारा कंपनी से कोई टाई अप नहीं है, ना ही हमें कंपनी से कुछ मिलना है, ना ही हमारा कोई डिस्काउंट कोड है। बेसिकली ये जो फंडा है ये ऐसे वर्क करता है जैसे अमेज़ॉन क्या करता है कि अगर आप किसी एफिलिएट लिंक से क्लिक करके अमेज़ॉन के थ्रू कुछ खरीदते हैं, ठीक है, तो अमेज़ॉन को जो उस ब्रांड से कमीशन मिलता है उसका थोड़ा सा कमीशन वो उस लिंक के ओनर को देता है। तो यहाँ पे मैंने अपनी एक छोटी सी एफिलिएट लिंक तैयार की है, उसके थ्रू अगर आप क्लिक करके ये प्रोडक्ट खरीदेंगे तो जो अमेज़ॉन को थोड़ा बहुत कमीशन मिलने वाला होगा उसमें से वो थोड़ा सा परसेंटेज हमको शेयर करता है। तो इस हिसाब से हम थोड़े बहुत जितनी भी पॉसिबल फंडिंग्स होती हैं वो इकट्ठा करके अपने जो है प्रोडक्ट्स की कॉस्ट को कवर कर पाते हैं। हे गाइस, अगर आप चाहते हैं कि आपका फेवरेट प्रोडक्ट भी Trustified जो है टेस्ट कराए तो आप हमारे वेबसाइट पर जाके वोट योर प्रोडक्ट में कुछ डिटेल्स भर के अपने प्रोडक्ट की रिक्वेस्ट कर सकते हैं, या फिर आप Instagram पे फॉलो करके हमें मैसेज भी कर सकते हैं। Instagram के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो guys thanks for watching and please remember guys, if it's not Trustified it's not certified. Choose safe, be safe.